ओके, यहाँ पे लिखा मैंने मल्टीप्लेयर और गेम को बैक करते हैं, चैलेंज में चलते हैं। ओके, यहाँ पर मल्टीप्लेयर मोड शो हो रहा है, क्लिक करते हैं इसके ऊपर। ओ भाई, मल्टीप्लेयर मोड चालू हो चुका है। यहाँ पर हम कैरेक्टर को सिलेक्ट कर सकते हैं, Frank online and Franklin offline. ओ भाई, सो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप indian bike driving 3D के अंदर इंटरनेट की मदद से मल्टीप्लेयर मोड खेल पाओगे। और गाइस इंडियन बाइक के NEW UPDATE के अंदर ना काफी सारे ऐसे सीक्रेट थे जो कि मैं पिछली वीडियो में नहीं बता पाया था, और आज के दिन एक और अपडेट आया जिसके अंदर और भी काफी सारी चीजें ऐड हो चुकी है RGS टूल के अंदर, तो उसके सारे सीक्रेट भी आपको बताऊंगा। इसके अलावा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक के जितने भी चीट कोड है ना, सारे आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो ये वाली वीडियो देखने के बाद आप लिटरली प्रो बन जाओगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो एंड लेट्स गो। तो गाइज अभी मैं आपको सबसे बड़ा सीक्रेट बताने वाला हूं indian bike driving 3D का, जिसके अंदर आप है ना मल्टीप्लेयर मोड भी खेल पाओगे। सो लेट्स गो। तो सबसे पहले गाइज आपको अपना मोबाइल निकालना है इंडियन बाइक ड्राइविंग के अंदर, और यहाँ पर आपको एक सर्च का बटन दिख रहा होगा। बेसिकली ये एक इंटरनेट है और ये जो ऐप है NEW UPDATE के बाद ओपन होने लग गया है। अब गाइज आपको क्या करना है, मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है मैंने, उस लिंक को आपको कॉपी करना है और जैसे मैं यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ ना, जैसे इंडियन बाइक ओपन करना है, उसके बाद इस ऐप में आकर आपको मतलब यहाँ पर लिंक को पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, बैक बटन दबाना है। और गाइज एक बात का ध्यान रखना, आपका जो मोबाइल, रियल मोबाइल का जो इंटरनेट है वो चालू होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको RGS टूल में जाना है और यहाँ पर आपको लिखना होगा एम डी ऑन, ठीक है, जिससे मोड ऑन हो जाएगा RGS टूल का, ठीक है। उसके बाद गाइज आपको एक और चीट कोड डालना है RGS टूल के अंदर, जो कि है एल डी, यानी कि लोड। अब ये वाला चीट कोड डालने के बाद आपको सिंपली राइट के ऊपर क्लिक करना है और थोड़ी देर आपको वेट करना है। लेफ्ट साइड में यहाँ पर एक चीट कोड एक्टिवेट हो जाएगा। ये देखो गाइज फाइल लोडेड हो चुकी है, जो मैंने आपको लिंक दिया था वो आपके गेम के अंदर लोड हो चुकी है। तो ये वाला साइन आने के बाद, ये वाला चीट कोड एक्टिवेट होने के बाद आपको सिंपली बैक कर देना है पूरे गेम को और चैलेंज मोड पे जाना है और यहां से जाना है आपको फन ट्रैक में। और गाइज ये वाली चीज देखकर आपका लिटरली में दिमाग खराब हो जाएगा, भाई ये क्या चीज ऐड कर दी है। मतलब ये देखो गाइज फन ट्रैक में जैसे ही मैं आया यहां पर इतनी बड़ी टनल ऐड कर दी गई है। अब जो मैंने आपको फाइल दी थी ना गूगल ड्राइव में, वो पेस्ट करने के बाद आपकी ये टनल आने वाली है। देखो भाई कितनी ज़्यादा बड़ी टनल है, और अभी आपको ये छोटी लग रही होगी, लेकिन ट्रेन को लेके जब मैं आगे जाऊंगा ना तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी टनल है। और ये देखो गाइज हमारा जो रेलवे स्टेशन था ना पूरा यहाँ पर टनल के अंदर कवर्ड हो चुका है, यानी कि अब ऐसा लग रहा है कि भाई अपना रेलवे स्टेशन अपग्रेड हो चुका है गाइज। ये देखो पीछे की साइड में ये टनल बहुत ही ज्यादा बड़ी है, आपको छोटी लग रही होगी लेकिन चलाने के बाद आगे आगे रेंडर होती रहती है भाई, टनल बहुत ही ज्यादा लंबी है। चलो गाइज अब मैं आपको ट्रेन को चला के दिखाता हूँ। ये देखना भाई ये टनल भाई लंबी होती ही जाएगी होती ही जाएगी। सामने एक बंदा आ रहा है, अरे यार बच गया। अब गाइस ये टनल देखना कितनी ज्यादा बड़ी है। तो गाइस मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि अपना जो Indian bike driving 3D game है ना, अब ये पूरी तरीके से ऑनलाइन हो चुका है, यानी कि मल्टीप्लेयर मोड भी अब बहुत ही जल्दी आ सकता है नेक्स्ट अपडेट में या फिर उससे अगले अपडेट में। और गाइस आपने टनल भी देख ली होगी कितनी ज्यादा बड़ी थी। और गाइस अगर आप चाहते हो कि indian bike game के अंदर यहाँ पर मल्टीप्लेयर मोड आए तो इस वीडियो पर 5000 लाइक कंप्लीट होना चाहिए। ऑल राइट गाइस, अब बारी यहाँ पर RGS tool simple cheat code की। गाइस RGS टूल में भाई इतने सारे चीट कोड आ चुके हैं ना भाई, अलग अलग पार्ट में डिवाइड करना पड़ा मुझे। इसके अलावा गाइस मैं आपको आगे कार्स, बाइक्स वगैरह, स्पेशल बाइक्स सबके चीट कोड भी बताने वाला हूँ। तो चलो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ सिंपल RGS टूल के चीट कोड, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस अगर आप RGS टूल में जाते हो और यहाँ पर सिंपल सा लिखते हो RGS, तो यहाँ पर रोहित भाई हाई करने वाले हैं। जैसे कि लेफ्ट में आप देख सकते हो हाई लिखा आ चुका है। तो ये तो बहुत ही बेसिक सा है, काफी लोगों को पता होगा, तो इसको हटाते हैं। अब नेक्स्ट चीट कोड, अगर आप अपने बटन स्क्रीन पे जो बटन आ रहे हैं उनको हाइड करना चाहते हो तो आपको है ना RGS टूल में लिखना होगा यू आई ऑफ, ठीक है, U I O double F. ये आप टाइप करोगे तो बटन्स देखो यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी इनकी कम हो चुकी है। अब अगर आप वापस लाना चाहते हो तो आपको फिर से RGS टूल में लिखना होगा यू आई ऑन. जैसे ही आप ये चीट कोड डालोगे, राइट पे क्लिक करोगे, आपके जितने भी बटन है और फोन वगैरह सब वापस आ जाएंगे। उसके बाद गाइस एक सीक्रेट चीट कोड है जो कि काफी कम लोगों को पता है। अभी आपको यहाँ पर घर के अंदर ये जो फैन दिख रहा होगा ना, ये ऑफ पड़ा हुआ है, इसको आप चला भी सकते हो। तो आपको RGS टूल में जाना है और सिंपल सा यहाँ पर लिखना है FAN on, बस इतना ही लिखना है, स्पेस देने की जरूरत नहीं है। जैसे आप यहाँ पर राइट क्लिक करोगे भाई पंखा चलने लग जाएगा और वापस से आप इसको ऑफ भी कर सकते हो। तो सिंपल से आपको लिखना है RGS टूल के अंदर फैन ऑफ, इतना से लिखना है बस, स्पेस भी नहीं देना। और जैसे क्लिक करोगे फैन वापस से ऑफ हो जाएगा। तो ये काफी सीक्रेट चीट कोड है जो कि काफी कम लोगों को पता होते हैं। ओके गाइज, अभी देखो मैं इस बिल्डिंग के ऊपर आ चुका हूँ और ये जेट पैक का चीट कोड भी अभी आपको बताऊंगा मैं, लेकिन उससे पहले एक और चीट कोड बताता हूँ RGS टूल का। अब बिल्डिंग के ऊपर आने के बाद अगर मैं RGS टूल के अंदर लिखता हूँ S A V E save, game यहाँ पर सेव हो चुका है। अब जैसे कि मैं गेम को बैक करता हूं और वापस से RGS टूल में जाता हूं और यहां पर मैं वापस से लिखता हूं L O A D load, तो भाई जहां पर मैंने पोजीशन सेव की थी प्लेयर की वहीं पर मैं वापस आ जाऊंगा। तो यार ये सेव लोड वाला फीचर काफी यूजफुल है, अगर आपको नहीं पता था तो अब पता चल चुका है। चलो गाइस अब बाकी के चीट कोड बताता हूँ सिंपल वाले, ठीक है। अभी तक मैं सिंपल वाले ही बता रहा हूँ आपको। अब गाइस फिर से आपको यहाँ पर RGS टूल ओपन करना है और यहाँ पर लिखना है जेट, J E T jet, और थोड़ी देर आपको वेट करना होगा। ज्यादा नहीं गाइस, आपको बस 5 से 6 सेकंड वेट करना है। उसके बाद आपको हवा में, आसमान में एक जेट उड़ता हुआ दिखाई देगा जो कि अपने आप ही उड़ता रहेगा और कुछ देर बाद जमीन पे जाके फट जाएगा। ऐसे ही गाइस यहाँ पर पिछले अपडेट के अंदर हेलीकॉप्टर को भी ऐड करा गया था, तो आपको RGS टूल में जाके लिखना होगा हेलीकॉप्टर। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, स्पेलिंग आप देख सकते हो। जैसे आप राइट करोगे इसमें भी आपको 5 से 10 सेकंड वेट करना है और उसके बाद आसमान में काफी ऊंचाई में आपको एक हेलीकॉप्टर उड़ता हुआ दिखाई देगा जो कि लिटरली काफी ज्यादा ऊपर उड़ता है। और अगर आप इसमें जाकर टकराते हो या फिर दूसरे हेलीकॉप्टर से टकराते हो तो भाई ये तुरंत ही फट जाता है। गाइस ये तो आपको पता चल ही गया होगा, कल के NEW UPDATE के अंदर न्यू शोरूम ऐड हो चुका है और उससे पिछले अपडेट के अंदर यहाँ पर कंस्ट्रक्शन एरिया आया था, तो इसको छोड़ते हैं। इसके सामने जो आपको कंटेनर दिख रहा है ना, इसको आप घुमा सकते हो। तो आपको RGS टूल में जाके लिखना होगा R O double L O N जैसे आप लिखोगे रोल ऑन और यहाँ पर देखो भाई कंटेनर ऑटोमेटिकली घूमना स्टार्ट हो चुका है। और अगर आप इसे रोकना चाहते हो तो आपको फिर से RGS टूल पे टैप करना है और यहाँ पे लिखना होगा R O double L O double F. जैसे ही आप ये लिखोगे भाई ये घूमना बंद कर देगा, आपको राइट क्लिक करना होगा। Let's go. ये देखो गाइज ये रुक चुका है। तो यहाँ पर आप काफी सारी फन एक्टिविटीज कर सकते हो। अब गाइज RGS टूल से हटके थोड़े से सिंपल से सीक्रेट हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। ये जो लैंप आप देख रहे हो ना, इसको आप जला भी सकते हो। तो सिंपली आपको मोबाइल डायलर में जाना और यहाँ पर नाइन टाइप करना है। जैसे यहाँ पर रात हो जाएगी ये देखो लैंप ऑटोमेटिकली चालू हो जाएंगे। और यहाँ पर भी देखो दो लैंप और पड़े हैं। और गाइस सेम टू सेम अगर आप पुलिस स्टेशन पे आते हो और यहाँ पर नाइट मोड एक्टिवेट करते हो तो ये देखो पुलिस स्टेशन के अंदर भी लाइट चालू हो जाएगी। इवन गाइस अंदर की साइड में ट्यूब लाइट भी चालू हो चुकी है, लेकिन यार इनकी जो रोशनी है ना वो काफी ज्यादा कम है, इसको इंक्रीज करना चाहिए। तो गाइस ये थे अपने RGS टूल के सिंपल चीट कोड। अभी तो बहुत ही सारे चीट कोड बाकी है। ऑल राइट गाइस, अब मैं आपको बताने वाला हूँ सारे के सारे मॉन्स्टर के चीट कोड। इसमें गाइस अपने पालतू जानवर भी शामिल है, उनके भी साथ में ही बताऊंगा मैं। तो गाइस सबसे पहले आपको मोबाइल ओपन करना है और डायलर में जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है फाइव जीरो। तो यहाँ पर वेलोसिरैप्टर आएगा, लेकिन ये अपना पेट नहीं है भाई, पालतू नहीं है, ये अपने आप ही घूमता रहेगा अपनी मर्जी से। और इसके ऊपर एक RGS टूल का चीट कोड भी एक्टिवेट होता है, जो कि आपको मैं मॉन्स्टर के चीट कोड के बाद बताने वाला हूँ, यानी कि इसके बाद ही बताऊंगा डायरेक्ट। उसके बाद अगर आप फाइव वन वाला चीट कोड डायल करते हो तो यहाँ पर टी रेक्स स्पॉन हो जाएगा, जो कि आपको जुरासिक पार्क के अंदर देखने को मिलता है। और गाइस इसका साइज देखो यार कितना ज्यादा बड़ा है। उसके बाद अगर आप डायलर के अंदर फाइव टू डायल करते हो तो यहाँ पर एक और डायनासोर स्पाइनोसोरस आ जाएगा। ये भी काफी ज्यादा बड़ा है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा खतरनाक है टी रेक्स से, क्योंकि गाइस ये बहुत ही तगड़ा डैमेज देता है। और गाइस इसके बाद यहाँ पर आता है फाइव थ्री वाला चीट कोड, जिससे आता है ब्रैकियोसोरस। और पूरे indian bike game के अंदर इससे बड़ा कोई जीव है ही नहीं, कसम से भाई। इस डायनासोर की जो हाइट है काफी ज्यादा बड़ी है, पुलिस स्टेशन से भी ऊपर जाता है ये। तो गाइस ये हो गए अपने चार डायनासोर जो कि अपनी मर्जी से कहीं भी घूमते हैं। अब बात करते हैं गाइस अपने पेट्स की। तो अगर आप यहाँ पर डायलर में जाके 200 डायल करते हो तो गाइज आपके सामने घोड़ा आएगा, इसके ऊपर आप सवारी भी कर सकते हो क्योंकि बैठने का बटन आता है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डायल करते हो six double zero six hundred तो यहाँ पर एक डॉग आएगा। और भाई अच्छी बात है कि इस डॉग के ऊपर भी आप सवारी कर सकते हो because इसके ऊपर बैठने का बटन भी आता है। और हाँ, यहाँ पर ये डॉग है ना लोगों को काटता भी है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर फाइव जीरो फाइव जीरो डायल करते हो तो एक और वेलोसिरैप्टर आएगा, लेकिन ये जो सामने वेलोसिरैप्टर घूम रहा है ना, इसकी तरह ये आवारा नहीं घूमने वाला, इसकी आप सवारी भी कर सकते हो, ये आपका पालतू है, ठीक है। अब आते हैं दो खतरनाक मॉन्स्टर। सबसे पहले गाइज अगर आप यहाँ पर डायल करते हो टू जीरो थ्री जीरो यानी कि ट्वेंटी थर्टी, तो भाई यहाँ पर ज़ॉम्बी एपोकलिप्स आ जाएगा। ये देखो भाई जगह जगह पे भाई साहब यहाँ पर ज़ॉम्बी स्पॉन होने वाले हैं और इनको आप एकेएम वगैरह किसी से भी मार सकते हो। आरपीजी से बहुत जल्दी मरते हैं और एकेएम से बहुत ही मुश्किल से मरते हैं भाई ये। और गाइस अगर आपने इनफाइनाइट हेल्थ लगाई है ना तब भी आपका काम नहीं बनने वाला, because infinite health लगाने के बाद भी आपको ये मार देते हैं भाई पंजे से।
और गाइज अब आता है सबसे खतरनाक मॉन्स्टर जो कि कल के दिन ही अपडेट के अंदर आया है, जो कि है भाई एक बहुत ही खतरनाक मॉन्स्टर स्पाइडर। तो अगर आप यहाँ पर double five double nine dial करते हो तो ये स्पाइडर स्पॉन हो जाएगा और आते ही आपके ऊपर अटैक करने लग जाएगा, जो कि मुझे थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है बिकॉज कुछ ऐसा ऑप्शन होना चाहिए कि भाई थोड़ा लेट अटैक करे। मतलब गाइज ये स्पाइडर अपने को सोचने का भी टाइम नहीं देता यार, और आरपीजी से मरता भी नहीं है भाई। ये देखो हवा में चला जाएगा लेकिन मरेगा बिल्कुल नहीं है। तो गाइज सच में ये स्पाइडर काफी ज्यादा खतरनाक है और ये काफी ऊपर जंप भी लेता है अगर थोड़ा सा दूर चला जाए तो, ठीक है। तो ये थे गाइज अपने सारे के सारे मॉन्स्टर वाले चीट कोड, जिसके अंदर मैंने आपको पेट्स के भी चीट कोड बता दिए। ऑल राइट गाइज, अब आता है यहाँ पर RGS टूल का अटैक मोड। ओके गाइज, ये वाले चीट कोड को एकदम ध्यान से समझना बिकॉज काफी लोगों को कंफ्यूजन होता है इसके अंदर। तो गाइज आपको क्या करना है, फाइव जीरो फाइव वन या फिर फाइव टू से किसी भी डायनासोर को बुलाना है, मांसाहारी डायनासोर बुलाना, ब्रेकियोसोरस को मत बुलाना, ठीक है। लाइक मैंने यहाँ पर बुलाया वेलोसीरैप्टर को। अब गाइज आपको RGS टूल ओपन करना है और यहाँ पर सिंपल सा लिखना होगा आपको एम ए I am लिखना है। अब गाइस या तो आप एम लिख सकते हो या फिर इसमें से आप कोई भी चीट कोड डाल सकते हो, like aim on, attack, target, target mode on, कोई भी चीट कोड डालोगे और डालने के बाद आप जैसे ही राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पर लेफ्ट में देखो टारगेट मोड ऑन हो जाएगा। तो इस सारे चीट कोड से टारगेट मोड ही ऑन होता है, तो सारे बिल्कुल एक ही चीट कोड है, कोई भी डालो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस यहाँ पर टारगेट मोड ऑन हो जाना चाहिए। अब गाइस ध्यान से देखना, ये जो वेलोसिरैप्टर अभी मैंने स्पॉन किया है ना, जो कि अपने आप ही घूम रहा है, और मैंने अटैक मोड भी ऑन कर दिया है। इसके बाद आप एकेएम से किसी भी एनपीसी पे निशाना लगाओगे ना तो वेलोसिरैप्टर भाग के जाएगा उसके पास और उसको मार डालेगा भाई लिटरली में। ये देखो स्नाइपर से दिखाता हूं आपको मैं, ये देखो इसके पास गया, तीन अटैक में इसको मार देगा, one two three, three attack में खत्म। और गाइस एक और चीज बता दूं, अटैक मोड ऑन करने के बाद एनपीसी बंदूक से नहीं मरता है, सिर्फ डायनासोर ही उसको मार सकते हैं। अब यहाँ पर मैं दूसरा डायनासोर बुलाता हूँ, ठीक है, तो उसके लिए आपको डायल करना होगा फाइव वन, तो यहाँ पर अपना टी रेक्स आ जाएगा। अब टी रेक्स से है ना गाइज अपने पहले वाले डायनासोर को मरवा सकते हैं अपन लोग, ठीक है। तो उसके ऊपर मैं एम करता हूँ वेलोसिरैप्टर के ऊपर। अभी देखना टी रेक्स भागता हुआ जाएगा और वेलोसिरैप्टर को मारेगा। ये देखो गाइज भागता हुआ जा रहा है और इसको भाई एक दो दो शॉट में खत्म कर दिया भाई इसको। और गाइज अभी मैं आपको एक और सीक्रेट बताने वाला हूं। चलो यहाँ पर तीसरे डायनासोर को बुलाते हैं जो कि है भाई स्पाइनोसोरस, जो कि आता है फाइव टू से। और अभी देखना गाइज यहाँ पर मैं टी रेक्स के ऊपर निशाना लगाऊंगा, ठीक है, तो एम लॉक करता हूँ। तो यहाँ पर लेफ्ट में देखो टारगेट लॉक्ड लिखा आ चुका है और स्पाइनोसोरस जाएगा और उस टी रेक्स को मारेगा। लेकिन भाई दोनों की जो डैमेज है लगभग बराबर है, तो भाई टी रेक्स को मरने में काफी ज्यादा टाइम लगने वाला है। ये देखो भाई कहां पर अटैक कर रहा है उसके, मार दिया बेचारे को। और गाइस अटैक मोड का एक और सीक्रेट ये है कि अगर आप स्पाइनोसोरस के ऊपर ही वापस से एम करते हो, यानी कि उसको मारते हो ना एक शॉट, तो भाई वो खुद को ही मारने लग जाएगा। ये देखो पता नहीं ग्रास खा रहा है जमीन में से, लेकिन वो मर गया, खुदकुशी कर लेता है गाइस। तो ये था गाइस टारगेट मोड। अब गाइस अगर आप इस मोड को ऑफ करना चाहते हो तो गाइस आपको स्क्रीन पर चीट कोड दिख रहे होंगे, इसमें से आप कोई भी एक चीट कोड डाल देना। कोई भी चीट कोड डालोगे तो भाई आपका जो टारगेट मोड है वो ऑफ हो जाएगा। लाइक मैं यहाँ पर डालता हूँ एम ऑफ, बस इतना सा डालोगे तो भी आपका काम हो जाएगा। और सिंपली आपको यहाँ पर देखो राइट क्लिक करा तो यहाँ पर लेफ्ट में टारगेट मोड ऑफ हो चुका है। अब मैं आपको एक डायनासोर स्पॉन करता हूँ और फिर से यहाँ पर निशाना लगा के दिखाता हूँ कि भाई अटैक कर रहा है या फिर नहीं।
तो यहाँ पर वेलोसिरैप्टर को बुला लिया मैंने और सामने एक एनपीसी है, इसके ऊपर निशाना लगाते हैं। देखो गाइस अब अटैक नहीं कर रहा है इसके ऊपर, पुलिस मेरे पीछे पड़ गई है, लेकिन भाई ये वेलोसिरैप्टर अटैक नहीं कर रहा है। और गाइस एक और सीक्रेट ये है कि अटैक मोड ऑन करने के बाद पुलिस भी पीछे नहीं पड़ती है, तो ये काफी खतरनाक चीज है। तो गाइस ये था अपने RGS टूल का attack mode. All right guys, यहाँ तक वीडियो देख लिए ना, अभी देखना कितना ज्यादा मजा आने वाला है। अब आते हैं गाइस RGS टूल के कलर्स वाले चीट कोड। तो गाइज RGS टूल के ये वाले चीट कोड से आप फोन का कवर चेंज कर सकते हो। इसके अलावा गाइज आप हाउस कलर चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको RGS टूल में जाना होगा और यहाँ पर सिंपल सा लिखना होगा फोन कलर। आपकी स्पेलिंग एकदम परफेक्ट होना चाहिए, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर फोन कलर। अब यहाँ पर आगे कोई भी कलर आप लिख सकते हो, लाइक मैंने लिखा येलो। तो देखो फोन का जो कवर था वो येलो हो चुका है। और गाइज आप बहुत सारे कलर कर सकते हो फोन के कवर को। तो अब देखो मैं आपको दूसरा कलर बता रहा हूँ, आपको फिर से RGS टूल में जाना है और यहाँ पर फिर से लिखना है फोन कलर। इस बार मैं लिखूंगा यहाँ पर white, W H I T E white. तो यहाँ पर देखना फोन का जो कवर है वो व्हाइट हो चुका है। तो इसी तरीके से गाइस आपको स्क्रीन पे जो कलर के नाम लिख रहे हैं, सबसे पहले आपको फोन कलर लिखना होगा, उसके बाद आपको कलर का नाम लिखना है। तो ये जो टोटल सात आपको कलर दिख रहे हैं, ये सारे के सारे कलर आप अपने फोन के कवर पे अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा गाइस आप अपने हाउस का कलर भी पूरा चेंज कर सकते हो। तो आपको सिंपल सा RGS टूल में जाना है और यहाँ पर आपको लिखना होगा H O U S E house. उसके बाद आपको फिर से सी ओ एल ओ आर लिखना है, हाउस कलर। और यहाँ पर कोई भी कलर का नाम डाल देना है। लाइक मैं यहाँ पर लिखता हूँ यल, नहीं येलो नहीं, एक काम करते हैं यहाँ पर मैं लिखता हूँ ग्रीन। तो देखना गाइज हाउस कलर पूरा ग्रीन हो जाएगा भाई साहब। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है ना। इवन गाइज आप हाउस कलर RGB भी कर सकते हो। तो उसके लिए आपको सिंपली फिर से RGS टूल ओपन करना है और यहाँ पर आपको लिखना होगा हाउस कलर RGB। और जैसे ही आप यहाँ पर राइट क्लिक करोगे भाई आपका पूरा हाउस यहाँ पर RGB colour हो जाएगा। लेकिन ये कलर बहुत ही ज्यादा बकवास लग रहा है, मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं आया। इसी तरीके से गाइज ये बाकी के कलर्स भी आप हाउस के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, yellow, white, green, blue, grey, red, RGB। और ये अपने कंप्लीट हो गए RGS टूल के कलर्स वाले चीट कोड। और अब आते हैं गाइज अपने कार्स के चीट कोड। जितनी भी कार्स आई है ना गेम के अंदर सारे चीट कोड बता दूंगा, नए वाले, पुराने वाले और जितने भी तरीके की कार है। और भाई इन सारी कार्स को मैंने नंबर वाइज डिवाइड भी कर दिया है, तो आपको काफी आसानी होगी। सबसे पहले गाइज अगर आप हंड्रेड डायल करते हो तो पुलिस कार आएगी, उसके बाद वन जीरो वन डायल करते हो तो एसयूवी वाली पुलिस कार आएगी, और थ्री हंड्रेड डायल करने पर टार्जन द वंडर कार आने वाली है। ट्रिपल थ्री डायल करने पर यहाँ पर स्कॉर्पियो क्लासिक आएगी, ट्रिपल फोर डायल करने पर स्कॉर्पियो एस इलेवन आ जाएगी। फाइव उसके बाद यहाँ पर अगर आप फाइव हंड्रेड डायल करते हो तो ऑडी आने वाली एकदम नॉर्मल वाली, और अगर आप यहाँ पर सेवन हंड्रेड डायल करोगे तो लैम्बोर्गिनी वर्जन टू आ जाएगी।
उसके डायल करने पर नॉर्मल वाली ओडी आएगी।
और उसके बाद अगर आप एट डबल जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर बुगाटी वर्जन टू आएगी, वर्जन वन तो गायब ही कर दी इस गेम से। नाइन हंड्रेड डायल करने पर भाई कोनिक्सेग आएगी, वन थाउजेंड डायल करने पर फॉर्चूनर आने वाली है। उसके बाद अगर आप वन थाउजेंड वन डायल करोगे तो यहाँ पर लीजेंडर आ जाएगी। उसके बाद टू ट्रिपल जीरो यानी कि दो हजार डायल करने पर रोल्स रॉयस आने वाली है, जो कि घटिया कार एक नंबर की। और अब आती है गाइस लेटेस्ट अपडेट की कार जो कि कल के दिन ही आई थी। ट्वेंटी ट्वेंटी डायल करोगे तो यहाँ पर एंडोवर आएगी और इसका जो मॉडल है न्यू वाले मॉडल से रिप्लेस कर दिया है, जो कि अभी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में आया था। इसके ऊपर सनरूफ भी है यार, काफी प्यारा मॉडल है। इसके अलावा यार इस एसयूवी की डिटेलिंग भी काफी ज्यादा बढ़िया, मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी ये कार। उसके बाद अगर आप टू टू फोर फोर डायल करते हो तो सुपरा आने वाली है।
और अब आती है सबकी favourite car three double zero five Nissan GTR आने वाली है गाइज़ ये पिछले अपडेट के अंदर आई थी और काफ़ी ज़्यादा कूल कार है, काफ़ी ज़्यादा डिटेल में भी है। इसके अलावा इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट कलर है ना, ये येलो और ऑरेंज का मिक्सचर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे। इसके अलावा गाइज़ अगर आप three one double zero dial करते हो तो बोलेरो आएगी, जो कि पिछले से भी पिछले अपडेट के अंदर आई थी। उसके बाद double three double three dial करते हो तो लैम्बोर्गिनी वर्जन वन आएगी, जो कि घटिया कार है। फोर थाउज़ेंड डायल करने पर पोर्शे आएगी, जो कि दिखने में एकदम बेकार लगती है। डबल सिक्स डबल सिक्स डायल करोगे तो रेंज रोवर आएगी और ये पता नहीं आते ही जंप क्यों मारती है इतना। उसके बाद अगर आप यहाँ पर eight one two three dial करते हो तो मस्टैंग आने वाली है और उसके बाद अगर आप डबल एट डबल वन डायल करते हो तो फरारी आएगी। और अब आती है यहाँ पर इंडियंस की फेवरेट कार जो कि है Thar nine zero nine zero dial करोगे तो यहाँ पर ओल्ड वाली थार आएगी और नाइन वन नाइन वन डायल करोगे तो न्यू वाली थार भी आ जाएगी। और इसी तरीके से गाइज़ अपने सारे के सारे कार्स के चीट कोड कंप्लीट हो चुके हैं। लेकिन गाइज़ अभी सारे चीट कोड कंप्लीट नहीं हुए भाई, अभी बाइक्स बाकी है, स्पेशल व्हीकल्स बाकी है, RGS टूल भी बाकी है यार अभी तो। ऑल राइट गाइज, अब आते हैं यहाँ पर स्पेशल व्हीकल्स के चीट कोड। इसके अंदर गाइज मैंने फ्लाइंग व्हीकल्स और वाटर व्हीकल्स को भी मिक्स कर दिया है। सो लेट्स गो. अगर आप यहाँ पर थ्री टू जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर जेट पैक आएगा, जो कि जी टी ए फाइव वाला जेट पैक है। उसके बाद अगर आप डबल थ्री जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर आपको जी टी ए सन एंड्रियास वाला जेट पैक भी देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद गाइज अगर आप यहाँ पर डायल करते हो ट्रिपल फाइव तो यहाँ पर भाई प्लेन आने वाला है। प्लेन को भी डाल दिया मैंने इसके अंदर, चलो भाई कोई बात नहीं। उसके बाद सिक्स जीरो सिक्स डायल करते हो तो फायर ट्रक आएगा और ये काफी ज्यादा हैवी व्हीकल है। और एक और हैवी व्हीकल है जो कि वन टू वन टू से आता है, जो कि ये भाई ट्रक विदाउट ट्रेलर, ठीक है, इसका ट्रेलर वाला भी बता दूंगा अभी। और इसी के अंदर गाइस वाटर वाला व्हीकल भी मैंने ऐड कर दिया है, तो अगर आप थ्री डबल जीरो वन डायल करते हो तो यहाँ पर बोट आ जाएगी। इसको आप पानी के अंदर समुद्र में चला सकते हो, ठीक है, मैं चला के अभी नहीं बता रहा मैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप फोर जीरो फोर जीरो डायल करते हो तो टैंक आ जाएगा, जो कि काफी पुराना है भाई, काफी पुराना चीट कोड है इसका। और गाइस अगर आप double six double seven dial करते हो तो जेसीबी आएगी, जिसने इंडियन बाइक में बहुत तहलका मचाया था। और अगर आप एट ट्रिपल जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर हेलीकॉप्टर भी आ जाएगा। उसके बाद अगर आप ट्रिपल एट जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर हमर कार आएगी, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल कार है। अब बची यहाँ पर लास्ट चीट कोड, जो कि है zero one two one two dial करोगे तो यहाँ पर ट्रक विद ट्रेलर आएगा और इससे हैवी व्हीकल पूरे गेम के अंदर नहीं है। और इसी तरीके से गाइज अपने स्पेशल व्हीकल्स के चीट कोड भी कंप्लीट हो चुके हैं। और गाइज अब आते हैं गाइज मॉन्स्टर ट्रक के चीट कोड। गाइज अगर आप यहां तक वीडियो देख रहे हो ना तो ये वाली वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। तो सबसे पहला जो चीट कोड है मॉन्स्टर ट्रक का वो है जीरो वन हंड्रेड। जैसे आप डायल करोगे तो यहाँ पर पुलिस कार वाला मॉन्स्टर ट्रक आएगा। उसके बाद गाइज अगर आप यहाँ पर डायल करते हो जीरो वन जीरो वन तो यहाँ पर एस यू वी वाला पुलिस कार का मॉन्स्टर ट्रक आ जाएगा। उसके बाद अगर आप जीरो थ्री हंड्रेड डायल करते हो तो टार्जन वंडर कार का मॉन्स्टर ट्रक आएगा। उसके बाद अगर आप जीरो सेवन हंड्रेड डायल करते हो तो लैम्बोर्गिनी मॉन्स्टर ट्रक आएगा। उसके बाद जीरो नाइन हंड्रेड डायल करते हो तो कॉनिक सेग वाला मॉन्स्टर ट्रक आएगा। और अगर आप यहाँ पर डायल करते हो जीरो वन थाउजेंड तो फॉर्च्यूनर वाला मॉन्स्टर ट्रक भी आ जाएगा, किसी को तो छोड़ दो भाई। और उसके बाद अगर आप यहाँ पर zero double three double three dial करते हो तो यहाँ पर लैम्बोर्गिनी वाला मॉन्स्टर ट्रक भी आ जाएगा। और अब आता है लास्ट मॉन्स्टर ट्रक, अगर आप zero nine zero nine zero ये डायल करते हो तो भाई साहब थार वाला मॉन्स्टर ट्रक भी आ जाएगा। और यहाँ पर टोटल सात या फिर आठ मॉन्स्टर ट्रक है।
और ये मॉन्स्टर ट्रक वाला चीट कोड अपना कंप्लीट हो चुका है। और फाइनली अब आ चुका है यहाँ पर बाइक्स के चीट कोड और बाइक्स में गाइस सारी की सारी बाइक्स बता दूंगा। तो गाइस सबसे पहले गाइस आपको डायल करना है यहाँ पर फोर डबल जीरो, जिससे कि आएगी जेड एक्स टेन आर और NEW UPDATE के अंदर इसको पूरा मॉडिफाई कर दिया है। उसके बाद अगर आप ट्रिपल सिक्स डायल करते हो तो यहाँ पर बनेली टी एन टी आएगी। और अगर आप ट्रिपल सेवन डायल करते हो तो डुकाटी डेवल आ जाएगी। उसके बाद अगर आप ट्रिपल एट डायल करते हो तो यहाँ पर एफ जेड टेन आ जाएगी। उसके बाद ट्रिपल नाइन डायल करते हो तो यामा यामाहा वी मैक्स आएगी। और उसके बाद अगर आप यहाँ पर डबल वन नाइन जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर के टी एम ग्यारह नब्बे आ जाएगी। उसके बाद अगर आप वन टू वन जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर नॉर्मल वाली के टी एम भी आ जाएगी। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डायल करते हो वन क्या था वन टू डबल वन डायल करते हो तो यहाँ पर आएगी भाई पल्सर। उसके बाद अगर आप थ्री थाउजेंड डायल करते हो तो निंजा एच टू आर आने वाली है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर फोर जीरो फाइव जीरो डायल करते हो तो अपाची आ जाएगी। भाई सारी सुपर बाइक बता दूंगा आपको मैं। उसके बाद अगर आप यहाँ पर फोर टू वन फाइव डायल करते हो तो गाइस नॉर्मल वाली ड्यूक आ जाएगी। उसके बाद अगर यहाँ पर डायल करते हो फाइव थाउजेंड, ठीक है, फाइव ट्रिपल जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर भाई पल्सर टू हंड्रेड आएगी। उसके बाद अगर आप सेवन थाउजेंड डायल करते हो तो भाई ये क्या बोलते हैं हायाबुसा आएगी। डबल सेवन डबल सेवन डायल करते हो तो ड्यूक टू हंड्रेड भी आ जाएगी। और फिर double eight double eight dial करते हो तो यहाँ पर ड्यूक बारह नब्बे भी आ जाएगी। भाई साहब nine double nine double nine dial करते हो तो यहाँ पर बुलेट आएगी, लेकिन इसका कलर ब्लैक हो चुका है। उसके बाद अगर यहाँ पर डबल जीरो वन फाइव डायल करते हो तो यामाहा आर वन फाइव भी आ जाएगी। और इसी तरीके से यहाँ पर नॉर्मल वाली सारी बाइक्स कंप्लीट हो चुकी है। अब बारी है गाइस स्पेशल बाइक्स की। तो चलो गाइस अब बात करते हैं स्पेशल बाइक्स की और इसके बाद गाइस सीक्रेट RGS टूल बताने वाला हूं जो कि आज के दिन ही अपडेट हुए हैं। तो गाइस सबसे पहले अगर आप डायल करते हो डबल जीरो डबल जीरो तो यहाँ पर प्लेजर स्कूटी आएगी, ठीक है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डबल वन डबल वन डायल करते हो तो नॉर्मल वाली साइकिल भी आ जाएगी। साइकिल का चीट कोड भाई नए वाले यूजर को बिल्कुल भी पता नहीं है। उसके बाद अगर आप डबल टू डबल टू डायल करते हो तो यहाँ पर एटीवी आएगी, इसका भी चीट कोड पता नहीं होगा। उसके बाद अगर आप डबल फोर डबल फोर डायल करते हो तो यहाँ पर आएगी ये कोबरा बाइक। और अगर आप यहाँ पर डबल फाइव डबल फाइव डायल करते हो तो गोस्ट राइडर बाइक आएगी। और अगर आप सिक्स थाउजेंड डायल करते हो तो यहाँ पर ट्रॉन बाइक आएगी। और इसी तरीके से यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है अपनी सारी की सारी स्पेशल बाइक्स। और फाइनली गाइज अब आता है सबसे बड़ा चीट कोड का भंडार, RGS टूल बिल्ड। इसके अंदर भाई धाड़ फाड़ चीट कोड है, इतने सारे चीट कोड है ना आपका दिमाग खराब हो जाएगा। इसमें गाइज आप अपना पूरा वर्ल्ड बना सकते हो। ध्यान से समझना, मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं एक्सप्लेन कर लेता हूं। अगर आप यहाँ पर RGS टूल में जाते हो और एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आप लगाते हो एच वन का चीट कोड, तो यहाँ पर आपके सामने एक हाउस आ जाएगा। एच वन मतलब हाउस वन। अब ध्यान से देखना, इसके पास में जाता हूं और इसको पकड़ के मैं अगर इधर उधर मूव करूं तो एक हाउस पूरा मूव हो रहा है, मतलब कि इस हाउस को मैं कहीं पर भी रख सकता हूं उठा के। अब मान लो कि गाइज मैं जाता हूं RGS टूल के अंदर और यहाँ पर मैं टाइप करता हूं एम डी ऑन। ये मोड ऑन करने के बाद ही आप ये हाउस को हिला सकते हो, इधर से उधर लेकर जा सकते हो। अब गाइस मैं आपको ये भी बता देता हूं कि इस हाउस को हम कितनी दूरी तक मूव कर सकते हैं। देखो यहाँ से भी मूव हो रहा है और इतना दूर आ चुका हूं, यहाँ से भी मूव हो रहा है, तो काफी सही पोजीशन है ये।
अब मान लो कि गाइज मैं यहाँ पर RGS टूल में लिखता हूँ एम डी ऑफ, ठीक है। ये जैसे ही मैंने चीट कोड डाला तो ये हाउस यहाँ पर बिल्कुल ही स्टक हो चुका है, बिकॉज मैंने RGS मोड ऑफ कर दिया है एमडी ऑफ का चीट कोड डाल के। तो आई थिंक ये वाला कॉन्सेप्ट आप समझ गए होंगे कि एमडी ऑन डालने से आप हाउस को मूव कर सकते हो या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव कर सकते हो, और एमडी ऑफ डालोगे तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट या फिर हाउस को मूव नहीं कर सकते। अब एक और चीज बताता हूँ, अगर आप यहाँ पर RGS टूल के अंदर डालते हो एस डी, इसका मतलब कि है सेव गाइज। अगर आप राइट क्लिक करते हो तो ये जो आपने हाउस यहाँ पे लगाया था ये सेव हो चुका है परमानेंटली। इसका हटाने का तरीका भी आपको बता दूंगा, लेकिन अगर आप गेम को बैक करते हो और घर से बाहर जाकर झांकते हो तो भाई ये आपको हाउस दिखेगा बाहर की साइड में। ये देखो, इवन गाइज आप गेम को पूरा रीस्टार्ट कर दोगे ना बंद करके, फिर भी आपको हाउस दिखने ही वाला है बाहर, क्योंकि गाइज आपने RGS टूल में एस डी बटन दबाया है तो ये परमानेंटली आपके गेम के अंदर लोड हो चुका है। अब इसको हटाने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। तो उसके लिए गाइज आपको क्या करना होता है, अ, मतलब वेपन सेक्शन से पिस्टल को सिलेक्ट करना है और सिंपली इसके ऊपर फायर करना है, तो ये घर मूव हो जाता है। लेकिन गाइज ये घर मूव क्यों नहीं हो रहा, बिकॉज गाइज मैंने यहाँ पर एम डी ऑन का चीट कोड नहीं डाला। तो हाँ गाइज आपको घर को हटाने के लिए आपको एम डी ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद आप पिस्टल से घर को गायब कर सकते हो। अब गाइज यहाँ से मैंने घर को गायब तो कर दिया, लेकिन मैं जैसे ही गेम को बैक करूंगा और वापस से यहाँ पर आके देखूंगा तो घर वहीं पर रहेगा। देखो गाइज अभी मैं आपको बाहर जाके दिखाता हूँ, ये देखो घर अभी भी वहां पर है, लेकिन भाई ये हटेगा कैसे, बार बार क्यों आ रहा है ये? तो चलो इसका तरीका बताता हूँ। सबसे पहले पिस्टल से घर को गायब कर देना है, उसके बाद गाइज आपको RGS टूल में तुरंत जाके एस डी टाइप कर देना है। याद रखना गाइज घर को या फिर किसी भी, अ, ऑब्जेक्ट को मूव करने के बाद सेव दबाना, तभी यहाँ पर वो मतलब घर या जो भी चीज आपने लगाई है वो हटेगी। अब देखो यहाँ पर मैंने एस डी दबाया, गेम को रिस्टार्ट किया और देखो सामने से घर हट चुका है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा M D on, M D off और एस डी का मतलब समझ में आ गया होगा। चलो गाइज अब मैं आपको सारे घर और सारी बिल्डिंग के चीट कोड बताता हूँ। तो गाइज अगर आप यहाँ पर एच वन टाइप करते हो ना, जैसे कि मैंने अभी बताया था, तो ये हाउस वन आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो एच वन से लेकर आप एच टेन तक कितने भी हाउस बुला सकते हो। लाइक यहाँ पर मैं बुलाता हूँ एच टू, ये देखो दूसरा हाउस आ गया। अब यहाँ पर मैं अगर टाइप करता हूँ एच थ्री, तो यहाँ पर देखना तीसरा हाउस भी आ जाएगा। ये देखो तीन हाउस हो गए। तो टोटल आप दस हाउस स्पॉन कर सकते हो अभी तक, आने वाले अपडेट में और भी ऐड हो जाएंगे। अब यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ एच टेन, तो ये देखो दसवां हाउस भी आ चुका है। टोटल आप यहाँ पर एक से लेकर दस हाउस स्पॉन कर सकते हो RGS टूल में H one, H two, H three, H four ऐसे डाल के। अब मैं आपको बताता हूँ इस बिल्डिंग के चीट कोड। हाँ गाइज आप RGS टूल में बिल्डिंग भी स्पॉन कर सकते हो। सिंपली आपको टाइप करना होगा बी वन, उसके बाद गाइज आपको राइट क्लिक करना है। जैसे ही राइट क्लिक करोगे ये देखो भाई इतनी बड़ी बिल्डिंग आ चुकी है। तो गाइज बी वन से लेकर बी टेन तक आप कितनी भी बिल्डिंग मंगा सकते हो, B one, B two, B three, B four, ten तक, ठीक है। यहाँ पर ये देखो बी टेन मैंने, अ, टाइप किया तो ये बी टेन वाली बिल्डिंग भी आ चुकी है। अब चलो गाइज इनका काम हो चुका है तो इनको वापस से हटाते हैं भाई, बीच में बहुत ज्यादा अड़ रहे हैं ये, हट सारे हाउस हटाते हैं यहाँ से।
अब गाइज मैं आपको बताने वाला हूँ ऑब्जेक्ट के चीट कोड, जैसे कि यहाँ पर खंबा हो गया या फिर कचरे का डब्बा वगैरह, ये कैसे मंगाते हैं। तो आपको सिंपली जाना है RGS टूल में और यहाँ पर टाइप करना है पी वन। तो ये देखो गाइज यहाँ पर खंबा आ चुका है। पी टू से अलग आइटम आएगा, पी थ्री से अलग आइटम आएगा। टोटल आप है ना 17 आइटम को स्पॉन कर सकते हो। देखो पी टू से यहाँ पर ये कौन आ चुका है जो कि हम सड़कों के ऊपर लगाते हैं। और अभी यहाँ पर NEW UPDATE के अंदर तीन नई चीज़ें, चार नई चीज़ें ऐड हुई थी। तो अगर आप यहाँ पर टाइप करते हो पी फोर्टीन तो देखना नई चीज़ आने वाली है गाइज। पी फोर्टीन से लेकर सेवेंटी तक सारे नए आइटम ऐड हुए हैं। ये देखो गाइज पूरी ज़मीन आ चुकी है भाई, ज़मीन स्पॉन कर दी मैंने। इसके ऊपर आप हाउस वगैरह भी लगा सकते हो। और अगर यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ पी फोर्टीन तो यहाँ पर ये अलग तरीके की ज़मीन आई, इसका टेक्सचर पूरा अलग है। अब चीट कोड डालते गाइज पी सिक्सटीन का, तो यहाँ पर देखना अलग तरीके की, ये देखो भाई येलो कलर की ज़मीन आ चुकी है, जो कि भाई देखी देखी सी लग रही है। कहाँ पर है ये बताना कमेंट में। उसके बाद अगर आप पी सेवनटीन का चीट कोड डालते हो तो ये एक और पुराने वाले जो एयरपोर्ट की जमीन है वो आ चुकी है गाइस। तो समझ गए गाइस, पी वन से लेकर पी सेवनटीन तक आप बहुत सारे ऑब्जेक्ट या फिर जमीन वगैरह मंगा सकते हो, स्पॉन कर सकते हो। उसके बाद गाइस आता है पेड़ का चीट कोड। तो आपको यहाँ पर टी वन टाइप करना है और राइट क्लिक कर देना है। जैसे ही राइट क्लिक करोगे पेड़ आ जाएगा सामने, ये देखो। और यहाँ पर आप टी वन से लेकर टी सिक्स तक कितने भी पेड़ मंगा सकते हो, स्पॉन कर सकते हो। ये देखो यहाँ पर दूसरा ट्री जो कि ट्री सिक्स है और इसको मैं मूव करके आपको दिखाता हूँ थोड़ा, अबे हटना। ये देखो गाइस ये आ चुका अपना ट्री सिक्स। तो यहाँ पर टोटल छः पेड़ आप स्पॉन कर सकते हो। उसके बाद गाइज अब आता है यहाँ पर कंटेनर का चीट कोड। तो RGS टूल में जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है सी वन। तो ये देखो कंटेनर आ चुका है। तो यहाँ पर सी वन से लेकर सी सेवन तक आप कितने भी कंटेनर मंगा सकते हो। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर न्यू कंटेनर जो कि कल के दिन अपडेट में आए थे। ये देखो गाइस सी सिक्स टाइप करने पर यहाँ पर हॉरिजॉन्टली रोटेट करने वाला कंटेनर आएगा और अगर आप सी सेवन टाइप करते हो तो यहाँ पर वर्टिकली रोटेट करने वाला कंटेनर भी आएगा, मतलब इसके अंदर एनिमेशन लगा है। ये देखो अपने आप ही घूम रही है। और गाइस अब आते हैं दीवार के चीट कोड। अगर आप यहाँ पर डब्ल्यू वन टाइप करते हो तो यहाँ पर वॉल वन आएगी, ये देखो। तो इसी तरीके से गाइस आप डब्ल्यू टू और डब्ल्यू थ्री यानी कि तीन दीवारें बुला सकते हो, स्पॉन कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने डब्ल्यू टू डाला, ये देखो दूसरी तरीके की दीवार आ गई। और डब्ल्यू थ्री आप डालोगे तो यहाँ पर एक जाली आ जाएगी। तो बस इतनी दीवारें अभी तक ऐड हुई है। और गाइज अगर आप आर वन टाइप करते हो RGS टूल में तो एक रैंप आ जाएगा और ये लास्ट चीट कोड है RGS टूल का। अब यहाँ पर पूरे के पूरे RGS टूल के सारे चीट कोड कंप्लीट हो चुके हैं। ऑल राइट गाइज, अब बचे हैं यहाँ पर ओनली प्लेयर के चीट कोड और ये मैं आपको प्रैक्टिकली करके नहीं बताऊंगा बिकॉज ये चीट कोड काफी ज्यादा बोरिंग है। इसीलिए गाइज आपको स्क्रीन पर जितने भी चीट कोड दिख रहे हैं सारे के सारे प्लेयर के चीट कोड है, सारे आप ट्राई कर सकते हो। इनविंसिबल यानी कि इनफाइनाइट हेल्थ वगैरह और बाकी सारे चीट कोड भी आप देख सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करना यहाँ तक देख लिए तो, और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and love you all.